हेलो फ्रेंज, वेल कम टो माई चानल, हम लोग हमारे घडर का जो कॉफी मॉक होता है वह थोड़ा टूट जाता है या पुराना हो जाता है, तो उस शबको फेक देते हैं, या अलग कर रख देते हैं, कोई काम का नहीं होता है, आँज मैं वही हुआ धोड जरूचा वहा कफी सुरा सकते हो अपना घर तो वीडियो को अन तक जरूर देखना है सुरा सबगा कर देंगे म् कर दाएंग कर दो कर द दो म्संदळ कर्दा करें तक तक जरूर झाल झाल काफी मख बनने के बाद ड्राई हो जाए तभि आप उसे अप आप लगा एग तो मेरा काफी मख बनने के बाद जाई हो गया है अब कीलान लानले वाले भीमोड को Creator में कुछ स्टोन लेने वाले हीन कुछ कटिंग जो मैंने पहले से पानी में ग्लो किया है इस पे रूद लिंक कर आया है आज में वी इस कफी मख में लगा के दिखाने बादे हैं बर्सक्राइब अले कुछ स्टोन डालना है कि स्टोन में एमटी पॉट पर दे रखें रहु है किसलिए मैं स्टोन रख रहू आप चेक जरूर कीज़ेगा मैं आई बेचन के लिंक देज़ेंगे स्टोन डालने के बाद जो मेरा पॉटिंग मिक्स है वो मैं एड़ करते हूँ हाप पॉट इतना सा अब लगाओ गे तब ही ठीक है उसके बाद आपको कटिंग लेना है को मैं कुछ मणी प्लाण्ट का कटिंग ले रही हूं आप इसी भी प्लाण्ट का कटिंग ले सकते हूँ तो इस तरफ बीच में रखके उसके माद में धीरे-धीरे चारों तरफ से स्वयल देने वाली हूँ एक तरफ से नहीं देना है जो होब के चारो तरफ से आपको स्वाल देना है पूड़ा कफी मॉल को फिलेप परने पूड़ा नहीं थोड़ा ऊपर के तरह खाली रखना है इस तरह डीर दीर आपको देना है कि इस तरह मैं तोरह सेट कर रही हूं तो आपका प्लांट लगाना हो गया थोड़ा आप थोड़ा सा पेस कर सकते हैं ज्यादा नहीं तो अल्मुट्स रेडी हो गया आपका प्लांट इसके बाद हम लोग इस पे थोड़ा वाटिंग करने वाले हैं क्योंकि प्लांट लगाने के बाद और रिप़टिंग करने के बाद वाटिंग करने बहुत जादा ज़री है तो में थोड़ा लीट पे भी स्प्रे कर रही हूँ ए नॉर्मल टैप वाटिर ही है और प्लांट को भी मैं वाटिंग कर रही हूं आपका प्लांट इस रेडी एक टूटा हुआ सा कॉफी मक पे एक पुडाना सा कॉफी मक पे मैंने प्लांट लगा के किस तरह डेकॉर किया वह मैंने इस वीजियो पे दिखाया है हुआ हुआ है मेरा यह वीडियो अगर आपको पसंद आया तो मेरे चानल को लाइक कош्षा को मेर मैं धालके कीजीगह अगर आप मेरे चानल iddo on является अस्काराइब जरूर कीजीगह सिर्मिलेगे नहीं कीसी वीडियो में तब तक के लिर बाय